नमस्कार दोस्तों, मैं सौरभ edu gatha ganitgyan में आप सबका स्वागत करता हूं। Decimals इस चैप्टर का ये 6th लेक्चर है और इस लेक्चर में हम लोग वहीं से शुरुआत करेंगे जहां पे हमने छोड़ा था पिछला लेक्चर। पिछला लेक्चर हमने कहीं पे क्वेश्चन नंबर 14 में छोड़ा था, जहां पे हमने मल्टीप्लिकेशन ऑफ decimals देखा था। यहाँ पे आज के लेक्चर में क्वेश्चन नंबर 15 से स्टार्ट करेंगे, जहां पर हम लोग decimals के डिविजन्स को खत्म कर देंगे। ठीक है, तो जिनको decimals के डिवीजन करते समय दिक्कत हो रही है, ये वीडियो उनके लिए स्पेशल रहने वाला है, लास्ट तक जरूर बने रहिए। चलिए शुरू करते हैं और आज की शुरुआत करते हैं क्वेश्चन नंबर 1। आज का सबसे पहला क्वेश्चन विच इज क्वेश्चन 15 से। क्वेश्चन 15 में आपको decimals को डिवाइड करना है मल्टीपल ऑफ 10 से। अब सिमिलर वे में हमने पिछले लेक्चर में देखा था decimals को हम लोग मल्टीप्लाई कर रहे थे मल्टीपल ऑफ 10 से, यानी कि 10, 100, 1000, 10,000, 1 लाख, 10 लाख वगैरह। ठीक है, अब यहाँ पे आज के क्वेश्चन में, मतलब आज के पहले क्वेश्चन में decimals को डिवाइड कर रहे हैं मल्टीपल ऑफ 10 से। सो यहाँ पर भी दो मेथड्स है, एक वो जो शॉर्ट ट्रिक रहने वाला है, एक लॉन्ग फॉर्म मेथड, दोनों बताता हूं। उसके बाद आपको कौन सा इजी लगता है आप जरूर वो फॉलो करना। अगर हम लोग बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 1 की, क्वेश्चन नंबर 15 में फर्स्ट पार्ट जो है that is we have to divide 56 by 10। ठीक है, अब 56 बाय 10 पहले तो लॉन्ग फॉर्म करके बताता हूं, जहां पे आप 56 अंदर लिखोगे, 10 बाहर लिखोगे और डिवीजन स्टार्ट कर दोगे। ठीक है, 10 फाइव ज़ार 50, 56 माइनस 50 6, 6 रिमाइंडर, पॉइंट डालोगे डेसिमल, यहाँ पे 0 आ जाएगा, 10 सिक्स ज़ार 60। कितना आया आंसर आपका? 5.6। कितना आया आंसर आपका? 5.6। अब देखिएगा, मैं एक शॉर्ट ट्रिक बताता हूँ, इस शॉर्ट ट्रिक को ध्यान से देखिएगा ताकि आप में कोई किसी भी तरह का कंफ्यूजन ना रहे। अब 56 डिवाइडेड बाय 10 है, नीचे मल्टीपल ऑफ 10 है, जी हाँ। अब इस मल्टीपल ऑफ 10 में कितने जीरोस अवेलेबल है? एक जीरो। जितने जीरोस अवेलेबल है उतने डिजिट्स के बाद आपको डेसिमल लगाना है पीछे से, यानी कि यहाँ पे एक डिजिट है मतलब एक जीरो है। ठीक है, तो ऊपर न्यूमरेटर में, न्यूमरेटर में एक डिजिट के बाद पॉइंट। क्यों एक डिजिट? क्योंकि यहाँ पे एक जीरो था, यहाँ पे दो जीरो होते तो दो डिजिट के बाद लगाते, तीन जीरो होते तो तीन डिजिट के बाद। समझ में आया? अब यहाँ पे आपने एक ही स्टेप में आंसर को लाया, यहाँ पे आपको सबसे पहला डिवीजन करना पड़ा और इस डिवीजन के बाद आपका आंसर आया। ठीक है, तो आप डिसाइड करिएगा कौन सा वाला मेथड आपके लिए बेटर रहेगा। I would suggest you guys कि ये वाला मेथड बराबर है और फटक से हो जाता है, आपका टाइम ज़्यादा कंज्यूम नहीं करता है। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चंस की तरफ। अगला, अगला क्वेश्चंस मतलब अगले सारे क्वेश्चंस कैसे करेंगे वो भी मैं आपको करके बताऊंगा, ध्यानपूर्वक देखिएगा। सेकंड क्वेश्चन इज, 23.5 we have to divide it by 10। अब यहाँ पे कंफ्यूजन वाली बात है कि ऑलरेडी डेसिमल अवेलेबल है, बट डरना नहीं है, रूल को फॉलो करो। कितने जीरोस है सर? एक जीरो है, डिनोमिनेटर में मल्टीपल ऑफ 10 में एक जीरो है, तो ये डेसिमल एक डिजिट पीछे चले जाएगा, यानी कि 2.35। कैसे सर? देखो यहाँ पे तो पहले ही 23.5 में, 23.5 में पहले एक डिजिट के बाद डेसिमल अवेलेबल था, बट हमारा रूल कहता है कि नीचे एक जीरो है, इसीलिए वो एक जीरो के लिए ये डेसिमल एक और डिजिट पीछे जाएगा, तो इसलिए हमने इसको 3 के पहले ले लिया। समझ में आ गया किस तरह से हमने सॉल्व किया। अगला थर्ड वन क्या कहता है? थर्ड वन इज 0.051, जिसे टेन, टेन से डिवाइड करना है, ठीक है। अब यहाँ पे decimals के बाद 3 नंबर है, कोई प्रॉब्लम नहीं, हमें रूल फॉलो करना है। रूल कहता है कि यहाँ पे एक डिजिट है, मतलब एक जीरो है नीचे मल्टीपल ऑफ 10 में, तो ये डेसिमल एक जीरो पीछे जाएगा, ठीक है, यानी कि हो जाएगा 0.0051, 0051। समझ में आ रहा है किस तरह से रूल चले जा रहा है, ठीक है। ये शॉर्टकट वे जो है वो आपको समझ में आ रहा है। यहाँ पे decimals जो है वो लेफ्ट हैंड साइड जा रहे हैं, उतने प्लेसेस जाएंगे जितने नीचे जीरोस अवेलेबल है। मल्टीप्लिकेशन के केस में हम लोग decimals जो है वो राइट हैंड साइड लेके जा रहे थे जितने जीरोस वहां पे अवेलेबल थे, ठीक है। अब अगला क्वेश्चन करते हैं। अगला क्वेश्चन फोर्थ वन क्या कहता है? फोर्थ वन सेज दैट 8.32 को 10 से डिवाइड करो। 8.32 को हमें करना है 10 से डिवाइड। अब ध्यानपूर्वक देखिए, यहाँ पे पहले डेसिमल के बाद दो नंबर है, कोई प्रॉब्लम नहीं। यहाँ पे 10, 10 में कितने जीरोज है? एक जीरो है, तो हम लोग क्या करेंगे, पहले तो इसको लिख लेंगे, ठीक है। अब डेसिमल यहाँ पे था, बट एक जीरो है तो वो डेसिमल उठ के यहाँ आ जाएगा एक डिजिट के बाद, तो ये डिजिट के बाद यहाँ पे आने के बाद 0.832 इसका आंसर बनने वाला है। अगला फिफ्थ क्वेश्चन क्या कहता है? फिफ्थ क्वेश्चन क्या कहता है? 132.65 को डिवाइड करना है 100 से। किससे डिवाइड करना है? 100 से। अब 100 में कितने जीरोज है? दो जीरोज है सर। कितने जीरोज है? दो जीरोज है, कोई प्रॉब्लम नहीं। ऊपर के नंबर में ये डेसिमल लेफ्ट हैंड साइड पे दो डिजिट्स के बाद आएगा, दो डिजिट यानी एक, ये दो, यानी कि 1 और 3 के बीच में आएगा। तो आंसर इज 1.3265। अब यहाँ से ये डेसिमल उठ के यहाँ पे आएगा तो फिर यहाँ पे डेसिमल नहीं लगाना है, 1.32.65 वैसा वाला नहीं करना है, वो गलत है, ठीक है। वैसा कुछ होता ही नहीं, एग्जिस्ट ही नहीं करता, एक ही बार डेसिमल यूज होता है। ये डेसिमल यहाँ पे था, यहाँ पे दो जीरोस थे, इसलिए हमने इसको दो डिजिट्स पहले ले लिया लेफ्ट हैंड साइड में, तो आपका आंसर आ गया 1.3265। सिक्स्थ अगर देखेंगे तो सिक्स्थ क्या कहता है? सिक्स्थ इज 73/2 का 100 से करना है।
कोई प्रॉब्लम नहीं, कर लेंगे। अगेन हंड्रेड में कितने जीरोज है? टू जीरोज है। ये डेसिमल प्लेस दो डिजिट्स लेफ्ट हैंड साइड में शिफ्ट होगा तो zero point seven three two. Is it clear? आसान बनते जा रहा है, कोई डिफिकल्टी तो नहीं है इसमें। सेवेंथ वन 0.5 बाय हंड्रेड। अब यहाँ पे देखो, यहाँ पे देखो थोड़ा सा ध्यान देना पड़ेगा। 0.5 बाय हंड्रेड है। अब यहाँ पे 100 में दो जीरोज है, यानी कि ये डेसिमल दो डिजिट्स यहाँ पे आएगा, बट वहाँ पे डिजिट ही अवेलेबल नहीं है, तो हम ये एक डिजिट है फाइव जिसको हम लोग गिन नहीं पाएंगे, वाई बिकॉज वो डेसिमल के बाद में। अब डेसिमल के पहले दो जीरोज यानी कि दो डिजिट्स और डालने पड़ेंगे, तो कुछ डिजिट ही नहीं है तो मैं जीरो जीरो डालता हूँ, फिर पॉइंट और जीरो है जीरो पॉइंट जीरो जीरो फाइव। जहाँ पे आप देख रहे हो पॉइंट के बाद यहाँ पे दो डिजिट्स के बाद हमें डालना था, देखो दो डिजिट्स यानी कि दो जीरो आ गए है। क्लियर है? इस जैसे सवालों में आपको मतलब, अ, कंफ्यूज नहीं होना है। डेसिमल जितने भी नंबर के बाद हो उसका कोई लेना देना नहीं है, आपको बस रूल ध्यान में रखना है कि नीचे कितने जीरोज है, जितने जीरोज है उतने डिजिट्स के बाद उसको पॉइंट को लगाना है, ठीक है। डिजिट्स नहीं है तो जीरो लगा दो वहां पर। लास्ट क्वेश्चन एट्थ वाला क्या कहता है, five six two nine by thousand, five six two nine by thousand. Clearly कितने जीरोज है नीचे? थ्री जीरोज। कितने जीरोज है? थ्री, यानी कि यहां से वन टू थ्री यानी कि सिक्स के बाद लगाना है फाइव पॉइंट सिक्स टू नाइन। समझ में आया? तीन डिजिट्स के बाद पॉइंट लगाया क्योंकि तीन जीरोस नीचे थे। तो आई होप ये वाला क्वेश्चन आपको एकदम अच्छे से समझ में आ चुका होगा। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन में हमें डिवीजन ही करना है decimals का, बट यहाँ पर मल्टीपल ऑफ टेन नहीं है नीचे डिनोमिनेटर में, तो यहाँ पर आपको शॉर्टकट जो है वो लगने वाला नहीं है। यहाँ पर आपको लॉन्ग फॉर्म वाला मेथड ही यूज करना पड़ेगा। कोई बात नहीं, हम लोग सारे क्वेश्चंस में कर लेंगे। सबसे पहला क्वेश्चन है six seventy four by eight eight को हमें डिवाइड करना है ट्वेल्व से। कैसे करेंगे? डिवीजन इस साइड में करके बताता हूँ। नंबर इज सिक्स सेवेंटी फोर पॉइंट एट एट, ठीक है, इससे हमें करना है ट्वेल्व से डिवाइड, ठीक है। अब देखो ट्वेल्व फाइव ज़ार सिक्सटी सेवन बचता है फोर, ट्वेल्व सिक्स ज़ार सेवेंटी टू बचता है टू। अब यहाँ पे डेसिमल है तो डाल दो डेसिमल ऊपर, फिर ये आएगा टू नीचे, ट्वेल्व टू ज़ार ट्वेंटी फोर बचा फोर, ये आएगा एट नीचे, ट्वेल्व फोर ज़ार फोर्टी एट बचा जीरो। आंसर क्या आया? फिफ्टी सिक्स पॉइंट टू फोर। क्या आया आंसर? फिफ्टी सिक्स पॉइंट टू फोर। समझ में आ रहा है? इस वाले टाइप ऑफ क्वेश्चन में आपका कोई शॉर्टकट वॉर्टकट नहीं है, बस यही करना है। और एक दिक्कत यहाँ पे आ सकती है कि डेसिमल डालना कहाँ पे, डेसिमल वहीं पे डालना है जहां तक आप डिवाइड कर सकते हो, और उसके बाद अगर डिवीजन नहीं हो रहा तो डेसिमल डाल दो। जैसे कि आपने देखा twelve five sixty, seven remainder, seventy four remainder, twelve six seventy two डाला, अब टू रिमाइंडर बचा, आपको ये एट नीचे चाहिए, बट एट के पहले क्या है डेसिमल, तो यहाँ पे हमने डेसिमल डाल दिया। उसी पॉइंट में आपको भी डेसिमल डालना है। क्लियर है? कोई डाउट है इसमें? नहीं। सेकंड वाले क्वेश्चन को लिखिएगा, हम सेकंड वाले क्वेश्चन को अभी सॉल्व करेंगे जल्द से जल्द। क्वेश्चन क्या कहता है? क्वेश्चन सेज दैट 0.4212 बाय 18, 0.4212 को 18 से डिवाइड करना है, ठीक है। यानी कि हमारा 0.4212 कहाँ पे रहेगा? अंदर तहखाने में, यानी कि डिवीजन में अंदर रहेगा, और हमारा 18 कहाँ पे रहेगा? बाहर, ठीक है। अब स्टार्टिंग में ही जीरो पॉइंट है तो एक छोटा सा ट्रिक बता देता हूँ, यहाँ पे जीरो पॉइंट लगा दो, ठीक है। अब 42 कंसिडर करो, 42 आता है क्या? नहीं, 18 वन ज़ार एटीन, एटीन टू ज़ार थर्टी सिक्स, तो एटीन टू ज़ार हम लिखेंगे 36, तो 42 में से 36 जाएगा तो बचेगा 6, ये आएगा 1, ठीक है। तो ट्वेल्व, एटीन थ्री ज़ार इज फिफ्टी फोर, इलेवन माइनस फोर इज सिक्स, और ये 0 और ये है 8। अब 68 आता है क्या 18 के टेबल में? 18 के टेबल में 68 आता है कि नहीं? एटीन फोर ज़ार सेवेंटी टू, एटीन थ्री ज़ार फिफ्टी फोर, कितना बचा? Eight minus four four, six minus five one. अब यहाँ पे हमारे पास 14 है जो कि 18 से 0 है। अब पहले डेसिमल लग चुका है तो आपको जितने जीरोस चाहिए एक एक जीरो आप ले सकते हो। जैसे कि यहाँ पे आ गया 0, क्या बन गया 140। फिर लिखेंगे सेवन जार one twenty six, one twenty six यानी यहाँ पे बचा 4, यहाँ पे बचा थ्री माइनस टू वन, और यहाँ पे बचा 0, ठीक है। अगेन 14 और ये 0। तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि 140 फिर से वही रिमाइंडर आया, यानी कि वो रिपीट होते जाएगा, यानी कि 0.233777 होते जाएगा। तो यू कैन जस्ट राइट कि 0.2337 इज योर आंसर, क्योंकि ये 7 आगे आगे रिपीट होते जाएगा। तो 7 समझ में आया आपको? अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन क्या कहता है लिख लो। क्वेश्चन सेज दैट 501, 501 को डिवाइड करना है 11 से। किससे? 501 को 11 से डिवाइड करना है। चलो करते, कोई बात नहीं। 501 को करना है 11 से डिवाइड, 501 को 11 से डिवाइड करना है। अब यहाँ पे 501 जो है उसे हमें 11 से डिवाइड करना है, ठीक है। तो सबसे पहले करेंगे 11 फोर ज़ार फोर्टी फोर, क्योंकि 11 फाइव ज़ार फिफ्टी फाइव होता है जो कि 50 से बड़ा है। यहाँ पे कितना बचता है 6, यहाँ पे आ गया 1, ठीक है। तो 11 फाइव ज़ार फिफ्टी फाइव, ठीक है। यहाँ पे कितना बचा 55, 61 से अगर करेंगे तो 6 बचता है, ठीक है। अगेन हम लोग डेसिमल लेंगे क्योंकि 6 छोटा है, 0, ठीक है। 11 फाइव ज़ार फिफ्टी फाइव बचा 5, अगेन एक 0 फोकट का मिलेगा। 11 फोर ज़ार फोर्टी फोर बचा सिक्स। अब देखो यहाँ पे रिमाइंडर सिक्स आया था, अगेन यहाँ पे रिमाइंडर सिक्स आया है, यानी कि ये five four five four five four repeat होने वाला है। तो इसका आंसर क्या होगा, forty five point five four five four और फाइव फोर वैसे ही रिपीट होते जाएगा। कोई डाउट है इसमें? नहीं। अगला क्वेश्चन, अगला is the last, that is twenty six point seven को थर्टी से डिवाइड करना है। Thirty is a big number, ठीक है, कोई प्रॉब्लम नहीं, कर लेते हैं। और यहाँ पे थोड़ी सी कंफ्यूजन आपको लग सकती है। ट्वेंटी सिक्स बाई सेवन अंदर लिखेंगे और थर्टी जो है वो बाहर लिखेंगे, ठीक है, क्लियर है। अब देखो यहाँ पे 26.7 है, बट 26 इज छोटा देन 30, इतना तो आप मान सकते हो, 26 इज छोटा देन 30, तो हम लोग यहाँ पे इस पॉइंट को पहले ही लगा देंगे। अब पॉइंट को लगाने के बाद the number will be 267 for us, why because हमने डेसिमल लगा दिया है क्योंकि 26 30 से छोटा है। अब 267 30 के टेबल में आता है कि नहीं, बट 30 के टेबल में 240 आता है, कब, एट जार। तो हम लोग यहाँ पे लिखेंगे थर्टी एट जार टू फोर्टी, ठीक है। तो seven minus zero seven, six minus four two, two minus two zero. अब यहाँ पे चूंकि डेसिमल डाल चुके तो एक जीरो फोकट का मिलेगा। अब थर्टी के टेबल में टू सेवेंटी आता है क्या? जी हाँ, नाइन जार टू सेवेंटी। तो आंसर क्या आ गया हमारा जीरो पॉइंट एट नाइन। यानी कि जो फोर्थ क्वेश्चन था जहाँ पे ट्वेंटी सिक्स पॉइंट सेवन को थर्टी से डिवाइड करना था, इसका आंसर आ गया जीरो पॉइंट एट नाइन। क्लियर है? चारों के चारों क्वेश्चंस जो आपको सॉल्व करके दिखा है, जिसमें बस यहाँ पे आप दो क्वेश्चंस देख सकते हो जिसमें वो जो टर्मिनेट हो रहा है यानी कि वो रिपीट हो रहा है, ठीक है, नॉन टर्मिनेटिंग डेसिमल एक्सपेंशन है जहाँ पे वो जो है वो रिपीट होते जा रहा है, ठीक है। बाकी के जो थे वो टर्मिनेटिंग थे जहाँ पे 0.89 और 56.24 आपका एक आंसर आ चुके हैं। अब बढ़ते हैं अगले टाइप ऑफ क्वेश्चन में। अब पिछले क्वेश्चन तक आपने क्या देखा, सबसे पहले तो आपको डेसिमल से डिवाइड कर रहे थे मल्टीपल ऑफ 10 से, उसके बाद सेकंड में देखा डेसिमल को डिवाइड कर रहे होल नंबर से। अब थर्ड केस में आप देखो कि डेसिमल को डेसिमल से डिवाइड कर रहे हैं, डेसिमल को डेसिमल से किस तरह से डिवाइड करेंगे उस केस ऑफ सिनेरियो में क्या करना है अगेन मैं आपको बताता हूँ। जैसे कि अगर पहला क्वेश्चन कंसिडर कर लेते हैं 3.24 को हमें डिवाइड करना है 0.6। अब यहाँ पे सबसे पहले, सबसे पहला स्टेप जो आपको करना है, इसका जो डिनोमिनेटर है इसका डेसिमल हटा देना है। अब डिनोमिनेटर का डेसिमल कैसे हटाएंगे वो भी मैं बताता हूँ। यहाँ पे 0.6 है, कितना डिजिट है डेसिमल के बाद एक डिजिट, तो इससे ऐसे मल्टीपल ऑफ 10 से मल्टीप्लाई कर दो जिससे उसका डेसिमल हट जाएगा। तो एक बात बताओ, 0.6 को क्या मल्टीप्लाई करेंगे तो ये डेसिमल हट के 6 बन जाएगा। जैसे कि यहाँ पे डेसिमल के बाद एक ही डिजिट है तो मैं एक जीरो वाला मल्टीपल ऑफ 10 करूंगा, इसका आंसर आएगा 6। अगर ये रहता 0.06 तो मैं क्या करता बताओ, अब बताओ, आप ट्राई करो। यहाँ पे दो डिजिट्स है डेसिमल के बाद, तो 1 के बाद दो जीरोस, इसका आंसर फिर आ जाता 6। समझ में आ गया? तो हम क्या करेंगे अभी डिनोमिनेटर में जो भी है उसका डेसिमल हमको हटाना है बाय डूइंग दिस ट्रिक, ठीक है। मल्टीपल ऑफ 10 से मल्टीप्लाई करना है। यहाँ पे नीचे अगर कर रहे हो तो ऊपर भी आपको करना पड़ेगा। तो this will be something like this, 3.24, 0.6, नीचे भी 10 ऊपर भी 10, ठीक है। अब नीचे 10 करोगे तो नीचे तो वेरी ऑब्वियसली 6 आएगा। ऊपर देखो 10 है, यानी कि ये एक डिजिट से यहाँ पे आएगा। क्यों एक डिजिट? क्योंकि एक ही जीरो अवेलेबल था। So this would be like 32.4। ये आपका क्वेश्चन बन गया है। अब इसको आप सॉल्व कर सकते हो। जी हाँ, क्योंकि अभी हमने करके देखा इस टाइप ऑफ क्वेश्चन को। 6 को डिवाइड करना है 32.4 से। अब देखो सिक्स फाइव ज़ार थर्टी, रिमाइंडर बचा 2, अब यहाँ पे लगाओ पॉइंट, ये आएगा 4 नीचे, सिक्स फोर ज़ार ट्वेंटी फोर। क्या आ गया आंसर आपका? 5.4। इजी है, कोई डिफिकल्टी है नहीं। बस एक चीज क्या करना है आपको, ये चीज डिनोमिनेटर को होल नंबर में कन्वर्ट कर दीजिए, ठीक है। वो जो डेसिमल नंबर है उसको होल नंबर में कन्वर्ट कर दीजिए और उसको मल्टीपल ऑफ 10 से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। और आपको पता ही है कितने, मतलब 10 है या 100 है या 1000, किससे मल्टीप्लाई करना है, you can identify it. Why? Because it is easy task for you guys. Second question, second question में दिया है 0.392 बाय 0.7। अगेन 0.7 ही है, क्या है इधर नीचे 0.7 है। 0.7 में कितने डिजिट्स है डेसिमल के बाद? एक डिजिट, यानी मैं यहाँ पे क्या करूँगा, ऊपर भी 10 नीचे भी 10। ऊपर 10 करूंगा तो ये एक यहाँ पे आ जाएगा, ये एक डेसिमल यहाँ पे आ जाएगा राइट हैंड साइड पे, क्योंकि हम लोग मल्टीप्लाई कर रहे हैं। तो ये हो जाएगा 3.92, नीचे हो जाएगा 7। क्लियर है? चलिए आ जाइए यहाँ पे 7 से डिवाइड कर रहे हैं। अब यहाँ पे 3.92 में 3 जो होल नंबर का पार्ट है दैट इज लेस देन 7, आप राजी हो इसमें? ठीक है। अभी जो लेस देन 7 है तो हम लोग पहले ही पॉइंट लगा देते हैं, यानी कि ये 392 हमें मिल गया। अब 392 में 39, 7 फाइव ज़ार थर्टी फाइव आता है, तो हम लोग 35 लिख देंगे यहाँ पे, बचता है 4 2 7 सिक्स ज़ार फोर्टी टू, ज़ीरो। क्या आ गया आंसर आपका? 0.56। क्या आ गया आंसर आपका? 0.56। Is it clear for you? क्या किया हमने, बस यहाँ पर देखो 3.92, ये 3 छोटा था 7 से, इसलिए पहले 0 पॉइंट ले लिया और उसके बाद तो यूजुअल डिवीजन जो बच्चा बच्चा कर लेता है, यानी कि आप तो बहुत आसानी से कर सकते हो। थर्ड क्वेश्चन क्या कहता है? Third question says that 154 we have to divide by 0.016। ये कुछ इंटरेस्टिंग लग रहा है मुझे, क्योंकि ऊपर तो डेसिमल है ही नहीं और नीचे तो तीन प्लेसेस दिए डेसिमल के। कोई बात नहीं, कितना ही डिफिकल्ट और इंटरेस्टिंग क्यों ना हो, हम लोग उसको सॉल्व कर लेंगे। यहाँ पे नीचे तीन डेसिमल एक्सपेंशन से, सॉरी डेसिमल प्लेस, डेसिमल नंबर में, डेसिमल नंबर में डेसिमल के बाद तीन नंबर से, ठीक है, यानी कि हम ऐसे मल्टीपल ऑफ 10 से मल्टीप्लाई करेंगे जिसमें तीन जीरोस है, विच इज 1000। तो नीचे अगर मैं 1000 से कर रहा हूँ तो ऊपर भी मैं 1000 से करूँगा। अब ऊपर बैठा वन फिफ्टी फोर को अगर 1000 से मल्टीप्लाई करता हूँ तो वो हो जाएगा 154,000, यानी कि 1,54,000। और नीचे 0.016 को 1000 से करता हूँ तो वो 16 यानी कि 16 बन जाएगा। कोई प्रॉब्लम नहीं, इसको भी डिवाइड कर लेंगे। 154,000 मतलब 1,54,000 को 16 से डिवाइड करना है। अब 16 के टेबल में 154 आता है क्या? 16 के टेबल, अगर आप, आपको 16 का टेबल आता है तो 16, 16 nine jar is 144 and 16 ten jar is 160। तो 16 nine jar you can do is 144। अब 154 में से 144 हटेगा तो बचेगा 10 और ये एक जीरो आएगा यहाँ पे, ठीक है। अगेन 16 का टेबल आप पढ़ते हो तो 16 वन ज़ार 16, 16 टू ज़ार 32, 16 थ्री ज़ार 48, 16 फोर ज़ार 64, 16 फाइव ज़ार 80, 16 सिक्स ज़ार 96, 16 सिक्स ज़ार 96। अब यहाँ पे बचा 4, ये आया 0, 16 वन ज़ार 16, 16 टू ज़ार 32, टू ज़ार 32, बचा 8, ये आया 0, 16 फाइव ज़ार 80, रिमाइंडर 0 0, यानी कि इसका आंसर आया हमारा 9625। क्या आया आंसर हमारा? 9625। इसमें किसी भी प्रकार का डेसिमल इन्वॉल्व नहीं है। वाई? बिकॉज यहाँ पे डिनोमिनेटर में ही ऐसा डेसिमल था जिसको हमें इक्वल करने के लिए, यानी कि जिसको होल नंबर में कन्वर्ट करने के लिए हमें 1000 से मल्टीप्लाई करना पड़ा ऊपर भी और नीचे भी, जिससे ऊपर का न्यूमरेटर बहुत बड़ा हो चुका था, जिससे हम लोग को इजीली डिवाइड कर पा रहे थे, जिसमें हमें डेसिमल की ज़रूरत नहीं पड़ी। समझ में आया? तो इस तरह के क्वेश्चन भी अगर आपको पूछे जाते हैं या फिर आपको सॉल्व करते समय एग्जाम पेपर में, वर्कशीट्स में, क्लास में, टेस्ट, क्लास टेस्ट में वगैरह पूछा जाता है, तो आपको डरना बिल्कुल भी नहीं है। समझ में आ गया? लास्ट क्वेश्चन इज 5129 को 1.25 से डिवाइड करना है। अब देखो 5129 वन पॉइंट टू फाइव, ठीक है। यहाँ पे दो decimals के बाद दो नंबर है, यानी कि हम लोग इसको भी हंड्रेड अपॉन हंड्रेड से डिवाइड करेंगे, ठीक है। तो क्या हो जाएगा ये five one two nine into hundred is five one two nine double zero, और यहाँ पे ये हो जाएगा वन ट्वेंटी फाइव। क्लियर है? क्लियर है? इतना तो क्लियर है आपको, ठीक है। चलो आप देखते हैं वन ट्वेंटी फाइव का टेबल तो आता है, वन ट्वेंटी फाइव फोर ज़ार इज फाइव हंड्रेड, यहाँ पे बचेगा ट्वेल्व, ये आएगा नाइन, तो वन ट्वेंटी फाइव वन ज़ार इज वन ट्वेंटी फाइव, यहाँ पे बचेगा फोर, यहाँ पे आएगा टेन, मतलब ये, ये, ये ये नीचे आएगा फोर्टी। अब ये फोर्टी इससे छोटा है, अगेन यहाँ पे एक ज़ीरो, फिर ये ज़ीरो नीचे आएगा, ये हो गया फोर हंड्रेड, तो हम लोग लिखेंगे थ्री हज़ार थ्री सेवेंटी फाइव बचा ट्वेंटी फाइव। अब लगाएंगे पॉइंट, फिर आएगा वन ट्वेंटी फाइव टू हज़ार टू फिफ्टी। क्लियर है? कोई डाउट नहीं है इसमें। फोर वन जीरो थ्री यानी कि four thousand one hundred and three point two is your answer for last question, that is five one two nine, five thousand one hundred two nine को अगर हम लोग वन पॉइंट टू फाइव से डिवाइड करते हैं तो आई होप इस वाले टाइप ऑफ क्वेश्चन में भी आपको कोई डाउट नहीं है। जब नीचे भी डेसिमल है ऊपर भी डेसिमल है तो नीचे के नंबर को होल नंबर में कन्वर्ट करो और फिर नॉर्मली डिवीजन जो हम लोग करते आ रहे हैं वो डिवीजन करो, आपका फाइनल आंसर आ जाएगा। बस ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चंस को प्रैक्टिस करो ताकि आपकी जो कैलकुलेशन मिस्टेक्स है वो क्लियर हो जाए। देखो आज के लेक्चर का लास्ट क्वेश्चन है जिसमें यूजुअल सिंप्लीफिकेशन कर रहे हैं, जिसमें आपको मल्टीप्लिकेशन या डिवीजन नहीं करना है, बस एडिशन और सब्ट्रैक्शन करना है। बहुत इजी पार्ट है, ये एक पार्ट छूट गया था इसलिए मैंने इसमें इन्वॉल्व किया, बट आप इसको बहुत इजीली कर पाओगे। पहला क्वेश्चन अगर लिखता हूँ तो eight point two one plus five minus thirteen point five बोला है, ठीक है। अब यहाँ पर देखो eight point two one plus five है तो यहाँ पे होल नंबर क्या है एट, यहाँ पे, अ, होल नंबर क्या है फाइव, और फाइव को हम लोग क्या लिख सकते हैं फाइव पॉइंट जीरो जीरो, यानी कि मुझे अगर एट पॉइंट टू वन में फाइव को ऐड करना है तो मैं फाइव को यहाँ लिखूंगा, ना कि यहाँ इसके नीचे। तो इसको अगर ऐड करता हूँ तो one two eight plus five is thirteen, तो दिस विल बी थर्टीन पॉइंट टू वन। तो यहाँ पे क्या लिख सकते हो आप, eight point two one plus five is thirteen point two one, इसमें से हमें माइनस करना है थर्टीन पॉइंट फाइव, ठीक है। अब देखो यहाँ पर थर्टीन पॉइंट टू वन इज छोटा देन थर्टीन पॉइंट फाइव, आप एग्री करते हो? थर्टीन पॉइंट टू वन इज छोटा देन थर्टीन पॉइंट फाइव, यानी कि यहाँ पर इंटीजर्स के साइन कन्वेंशन इन्वॉल्व हो चुके हैं, plus minus minus and greater number sign, greater is minus, तो यहाँ पे पहले ही माइनस डाल दिया और, अ, यहाँ पर मैं सब्ट्रैक्शन करता हूँ थर्टीन पॉइंट फाइव में से 13.21 का, ठीक है। 10 माइनस वन इज 9, 4 माइनस 2 इज 2 और यहाँ पे तो 0 ही बचेगा। तो ये क्या आ गया आंसर, माइनस ज़ीरो पॉइंट टू नाइन, ठीक है। कंफ्यूजन यहीं पे होगा, आपको लगेगा आप गलत कर रहे हो, बट नहीं, आप सही कर रहे हो, ये एडिशन आपकी सही है। एडिशन के बाद यहाँ पे हमने देखा कि कोई बात नहीं, अगर छोटे में से बड़ा माइनस भी होता है तो उसके साथ माइनस लगेगा। ये हमको सर ने इंटीजर्स इस चैप्टर में पढ़ाया था। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन किस तरह से सॉल्व करेंगे वो भी जान लेते हैं। फटाफट फटाफट लिखो क्वेश्चन क्या है। क्वेश्चन सेज दैट 18.5 माइनस 18.05 जिसमें हमें 2.152 ऐड करना है। वाह क्या क्वेश्चन है। 18.5 है जिसमें से हमें 18.05 को माइनस करना है और फिर उसमें 2.152 को ऐड करना है। कोई प्रॉब्लम नहीं। 18.5 और 18.05 का सब्ट्रैक्शन यहाँ पे बताता हूँ, ध्यान से देखिएगा। 18.5 को मैं 18.50 लिखता हूँ और 18.05 को 18.05 लिखता हूँ, ठीक है। 10 माइनस 5 5, 4 माइनस 0 इज 4 और ये आ गया 0, यानी कि इसका आंसर आ गया आपको 0.45 प्लस 2.152, ठीक है। अब 2.152, 0.45, 2.152, यहाँ पे कुछ नहीं है तो आप क्या ले सकते हो, 0 ले सकते हो। यहाँ पे 0 plus 2 2, 5 plus 5 10, 4 5 6 2, तो आंसर क्या आ गया आपका 2.602 इज योर आंसर। कोई डाउट है इसमें? किसी प्रकार का डाउट मौजूद है? अगर डाउट मौजूद नहीं है तो नेक्स्ट क्वेश्चन और लास्ट क्वेश्चन आज के वीडियो का, आज के लेक्चर का लिख लीजिए, which says that 2.874 में से हमें 5.48 को माइनस करना है प्लस 18.1 उसमें ऐड करना है। अब यहाँ पे देखो plus minus is minus but sign will be greater number, तो ग्रेटर नंबर साइन पहले से ही लगा दिया है। अब मुझे 5.48 में से सब्ट्रैक्ट करना है 2.874, यहाँ पे 4 के नीचे कुछ नहीं है तो 0, 10 minus 4 is 6, 7 minus 7 is 0, 14 minus 8 is 6 and 4 minus 2 is 2, तो this will be two point minus two point six zero six, जिसमें हमें प्लस 18.1 करना है। आप ध्यान से देखिए, minus plus is minus, subtraction, greater number sign, greater is plus, यानी इन दोनों का सब्ट्रैक्शन करना है। सब्ट्रैक्शन करेंगे, कोई प्रॉब्लम नहीं है। सब्ट्रैक्शन में हमें 18.1 में से करना है Two point six zero six, यहाँ पे कुछ नहीं है तो दो जीरो लगा देंगे, ठीक है। Ten minus six four, nine minus zero nine, ten minus six four, seven minus two is five और ये as it is fifteen point four nine four plus fifteen point four nine four is your answer. आपकी गलती यहाँ पे हो सकती है तो ये कैलकुलेशन ध्यानपूर्वक शांति से करिएगा और जब इस तरह के क्वेश्चंस आप मल्टीपल टाइम सॉल्व करोगे तो आपका भी कुछ स्पीड इसी प्रकार से होने वाला है। आंसर इज आपका 15.494। समझ में आ गया? तो आज के वीडियो में हम यही रुकते हैं। आई होप आपको सारे क्वेश्चन समझ में आ गए होंगे, सारे मेथड भी समझ में आ चुके होंगे। अगर आपको वीडियो लेक्चर पसंद आता है एक लाइक जरूर करिए, ज़्यादा से ज़्यादा बच्चे शेयर करिएगा, नहीं तो चैनल को सब्सक्राइब करके जाइए। हम मिलेंगे न्यू वीडियो में।